आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
थाना मलपुरा मिढ़ाकोर स्थित दौलतपुरा गाँव में तालाब में कूदे पति पत्नी का शव सत्रह घंटे के बाद बाहर निकाल लिया गया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इस घटना के बाद दो मासूम बच्चे पूरी तरीके से अनाथ हो गए हैं।
थाना मलपुरा मिड़ाकुर स्थित दौलतापुरा गाँव में मंगलवार को दीपा नाम की महिला ने तालाब में छलांग लगा दी थी। गहरा कलेश के चलते दीपा ने तालाब में छलांग लगाई। पत्नी दीपा को बचाने के लिए पति शैतान सिंह भी तालाब में कूद पड़ा और दोनों दलदल में समा गए। इसके बाद क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई। परिवार में कोहराम मच गया। पति पत्नी को निकालने की कसरत शुरू की गई। थाना मलपुरा पुलिस मौके पर पहुँच गई। स्थानीय गोताखोर भी महिला को और पति को तलाशने में जुट गए।
वो इतना को मिलेगा नहीं।
समय बीतता जा रहा था, उम्मीदें खत्म होती जा रही थी। जैसे जैसे समय बीत रहा था वैसे वैसे उम्मीदें भी समाप्त होती जा रही थी। महिला दीपा और पति शैतान सिंह की साँसें भी समाप्त तालाब के अंदर हो चुकी थी। दोनों के शव को सत्रह घंटे बाद तालाब से बाहर निकाला गया। जैसे ही दीपा और शैतान सिंह का शव तालाब से बाहर निकाला गया, कोहराम मच गया। माता पिता को देख दो मासूम बच्चे फूट फूट कर रो रहे थे। रो रो कर दोनों मासूम बच्चों का बुरा हाल था। सभी दोनों बच्चों को समझा रहे थे, लेकिन किसी के पास कोई शब्द नहीं था। आखिर इन मासूम बच्चों को कैसे समझाया जाए जिनके सिर से माता पिता का साया उठ गया। जिंदगी अभी शुरू की थी, उससे पहले माता पिता का साया सिर से उठ गया। हर कोई दुखी था, हर कोई भावुक था। लोग समझ नहीं पा रहे थे आखिर ऐसा क्या हुआ पति पत्नी के बीच, जिसके चलते दीपा ने तालाब में छलांग लगा दी। एक झटके में परिवार बिखर गया। एक झटके में दो मासूम बच्चे अनाथ हो गए। पुलिस ने दोनों के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और जांच पड़ताल शुरू कर दी है।
भाभी भैया कुछ ना भाई भैया बीमार है दवाई को जा रहे।
कुछ भी नहीं। दवाई को जा रहा भैया। मैं तो ठीक ही जा रहा।
पाँच बजे आया चार बजे सीख रात को।
दो बच्चा है, एक लड़की एक लड़का है। लड़का तो अभी डेढ़ महीना को है, लड़की दो साल एक डेढ़ साल की है।
लड़का एक मजदूर था साहब, दैनिक मजदूर, दिहाड़ी पर मजदूर पे काम करता था और बहुत सज्जन लड़का था। वो काम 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 से आया था यहाँ पे घर पे, तो उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि भाई चलो थोड़ी तबीयत ख़राब है तो तुम्हें दवा दवा दिलवाना है। मैं उस समय मैं यहाँ मौजूद था, मैं इधर से निकल के दुकान पे गया, दुकान पे से मैं लौट के आया तो मैंने देखा, मैंने उससे कहा भी था, उस औरत से कहा भी था, मैं तू इधर कहाँ जा रही है, चल अपने घर बैठ। तो वो लौटी नहीं थी। मैं इधर उसको इधर इधर से आया ना, इधर इतने में वो निकल गई। फिर उसके बाद में पहुँचे, इधर से मैं निकल के आया तो इतने इतने में पता चला कि उधर पे पोखर पे कब लोग वो क्या नाम है उसका, शैतान, और उसकी जो घरवाली है दीपा, वो पोखर में जो है।
जिस तरीके से यह घटना हुई उसने सभी को झकझोर कर रख दिया। सवाल दो मासूम बच्चों का था। आखिर दो मासूम बच्चों का क्या कसूर था जिनकी जिंदगी शुरू होने से पहले ही उजड़ गई। सभी दुखी थे, सभी की आंखें नम नजर आई। Rakesh Kanaujia, Sea News Agra.